नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आदित्य और आप देख रहे हो Master Aditya चैनल। दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी मैं आपके लिए फिर से लेकर आया हूं bhatkhande sanskriti vishwavidyalay की ओर से। दोस्तों, ये जो खुशखबरी है bhatkhande music University से रिलेटेड है। तो दोस्तों, जो भी स्टूडेंट bhatkhande music University में एडमिशन लेने के लिए इंतजार कर रहे थे, तो उन सभी के लिए ये खुशखबरी है कि आप सभी का इंतजार पूरा हुआ और bhatkhande music University में एडमिशन डेट जो है वो आ गई है। दोस्तों, यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि ये जो एडमिशन डेट है दो दिन पहले आ गई थी। मुझे, मुझे टाइम न मिल पाने की वजह से मेरी जो वीडियो है वो थोड़ी सी डिले हो गई है, उसके लिए मैं आप सभी से माफ़ी चाहूँगा। bhatkhande music University जिसका नाम बदलकर bhatkhande sanskriti vishwavidyalay कर दिया गया है। तो दोस्तों, bhatkhande sanskriti vishwavidyalay में एडमिशन डेट जो है वो आप सभी के लिए आ गई है। एडमिशन डेट जो है वो है 11 जुलाई। दोस्तों, आज 13 जुलाई को मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि बिजी शेड्यूल होने की वजह से मैं जो वीडियो है उसको टाइम पर अपलोड नहीं कर पाया, तो दोस्तों उस गलती के लिए माफ़ी चाहूँगा। तो दोस्तों आइए जान लेते हैं कि एडमिशन का ओवरऑल प्रोसीजर क्या रहने वाला है। फिलहाल दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि अभी जो है bhatkhande music University में एडमिशन ऑफलाइन ही स्टार्ट किए गए हैं। हो सकता पिछली बार की तरह ऑफलाइन के बाद ऑनलाइन भी एडमिशन डेट आ जाए और आप ऑनलाइन भी एडमिशन के लिए आवेदन कर सकें। फिलहाल दोस्तों जैसे कि आप जैसे ही आप bhatkhande music University की वेबसाइट ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको एडमिशन ओपन 11 जुलाई 2022 का यहाँ पर एक टैब शो करेगा। इस पर आप जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक नोटिस आएगी, वहां पर सारी डिटेल है। तो दोस्तों आइए जान लेते हैं कि उस नोटिस में क्या कुछ बताया गया है स्टूडेंट के लिए, कैसे वे bhatkhande music University में प्रवेश ले सकते हैं। तो सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो में बने रहिए वीडियो के अंत तक। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाता रहूं आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि bhatkhande music University की यहाँ पर मैंने वेबसाइट ओपन कर रखी है। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करते हैं एडमिशन ओपन 11 जुलाई 2022 का, तो यहाँ पर आपके सामने एक नोटिस आएगी। उस नोटिस में क्या कुछ लिखा हुआ है आइए मैं आपको डिटेल में समझा देता हूँ, सो that आप जो ऑफलाइन प्रोसीजर है उसको आप सही तरीके से जानकर समझकर आप अपना एडमिशन bhatkhande music University में ले सकें। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं हमारा जो नोटिस है उसमें क्या कुछ लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं ये है हमारी नोटिस जिस पर कुछ इस प्रकार से आपको जानकारी दी गई है। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं bhatkhande sanskriti vishwavidyalay Kaiserbagh Lucknow की ये सूचना है आप सभी के लिए। यहाँ पर आइए जान लेते हैं क्या कुछ लिखा हुआ है इस नोटिस में। तो देख सकते हैं दोस्तों सत्र 2022-2023 में गायन वादन एवं नृत्य एमपीए सेमेस्टर फर्स्ट एवं बीपीए सेमेस्टर फर्स्ट कक्षाओं में प्रवेश हेतु आवेदन पत्र का मूल्य तीन सौ रुपए होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्लियर कर दूं कि अगर आप एमपीए या फिर बीपीए में फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको जो वहां से प्रवेश का जो आवेदन पत्र होता है तो आपको वहां से ऑफलाइन जाकर जो फीस काउंटर है भातखंडे का वहां से लेना होगा। उसके लिए आपको तीन सौ रुपए देने होंगे वहां पर। फिर आपको आवेदन पत्र मिलेगा। आवेदन पत्र एक बुकलेट होती है bhatkhande music University का, जिसका नाम होता है परिचय। परिचय में ही वो फॉर्म लगा होता है जिसको आपको फिल करके सबमिट करना होता है। तो दोस्तों अगर आप एमपीए या फिर बीपीए में एडमिशन लेना चाहते हैं तो तीन सौ रुपए आपको जो आवेदन पत्र है उसके लिए देना होगा। फिर उसके बाद आइए पढ़ लेते हैं आगे नोटिस में क्या कुछ दिया हुआ है। अगर आप प्रवेशिका परिचय प्रबुद्ध तथा पारंगत भाग वन, मतलब कि जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में आप सबको बता रखा है कि प्रवेशिका परिचय प्रबुद्ध पारंगत में दो दो साल का ये डिप्लोमा कोर्स होता है। तो अगर आप प्रवेशिका फर्स्ट, परिचय फर्स्ट, प्रबुद्ध फर्स्ट या फिर पारंगत फर्स्ट में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आवेदन पत्र का जो यहाँ पर मूल्य है वो दो सौ रुपए आपके लिए रहने वाला है। आप bhatkhande music University का जो फीस काउंटर है वहां पर दो सौ रुपए देकर आवेदन पत्र ले सकते हैं। और दोस्तों मैं यहाँ पर बताना चाहूंगा, दोस्तों अगर आप bhatkhande music University से पीएचडी करना चाहते हैं गायन, वादन या फिर नृत्य में, दोस्तों यहाँ पर जो प्रवेश का आवेदन पत्र होता है उसके लिए आपको दो हजार रुपए यहाँ पर देने होंगे। और भी कुछ यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी दी गई है, पर जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। bhatkhande music University की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से डाउनलोड करके आप प्रॉपरली इसको रीड कर सकते हैं। हालांकि कुछ खास नहीं यहाँ पर दिया हुआ है, जो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट है बस उन्हीं को आपको मैं बताना चाहूंगा, उन्हीं को एक्सप्लेन करना चाहूंगा। और दोस्तों यहाँ पर आइए जान लेते हैं और भी कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट नोटिस है उसको देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं उक्त विषयों के अतिरिक्त उपशास्त्रीय गायन, ठुमरी, दादरा, द्विवर्षीय विशिष्ट पाठ्यक्रम सुगम संगीत, हारमोनियम तथा लोक नृत्य में द्विवर्षीय तथा एक वर्षीय नवीन पाठ्यक्रम लोक संगीत एवं ढोलक विश्वविद्यालय में प्रवेश के लिए आवेदन पत्र दिनांक 11 जुलाई 2022 से 10 अगस्त 2022 तक शुल्क पटल, मतलब कि bhatkhande music University का जो यहाँ पर फीस काउंटर है वहां से आपको प्रवेश आवेदन पत्र लेना होगा। और दोस्तों यहाँ पर जो डेट है वो 11 जुलाई है, 10 अगस्त तक आपको अपना एडमिशन ले लेना है। 10 अगस्त फिलहाल के लिए लास्ट डेट बताई गई है आपको प्रवेश प्रवेश आवेदन पत्र लेने के लिए और सबमिट करने के लिए। फ्रेंड्स पर याद रहे कि आपको छुट्टी के दिन नहीं जाना है, मतलब वर्किंग डेज जो होते हैं उन्हीं में आपको ये जो फॉर्म है वो मिलेगा और उसी में आपको ये फॉर्म जो है bhatkhande music university Kaiserbagh Lucknow में आपको सबमिट कर देना होगा। तो दोस्तों ये रही जानकारी bhatkhande music University में एडमिशन से रिलेटेड 2022-23 के सेशन के लिए। फिलहाल के लिए दोस्तों यहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट रहे हैं मैंने आपको सभी एक्सप्लेन कर दिए हैं। अगर कोई भी पॉइंट रह गया हो, कोई भी चीज अगर आपको ना समझ आ रही हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, मैं आपके आंसर देने की पूरी से पूरी कोशिश करूंगा।
और दोस्तों यहाँ पर एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, वीडियो प्लीज आप लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों जब आप वीडियो को लाइक करते हैं तो, तो हमें मोटिवेशन मिलता है अगली वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों फिलहाल के लिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।